बुधवार को कैबिनेट की हुई बैठक में दो बड़े फैसले हुए हैं। कैबिनेट ने नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड को बेचने की मंजूरी दे दी है। नीलाचल इस्पात में सरकार अपनी पूरी सौ फीसदी हिस्सेदारी बेचेगी। इसके अलावा कैबिनेट ने कोल माइनिंग में कॉमर्शियल माइनिंग का रास्ता साफ कर दिया है। इसके लिए एम एम डी आर एक्ट में बदलाव करने का फैसला लिया गया है। इसके लिए कैबिनेट ने अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। कैबिनेट ने नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड को बेचने की मंजूरी दी है। इस कंपनी का खास बात यह है कि नीलाचल इस्पात में एम एम टी सी की हिस्सेदारी उनतालीस पॉइंट आठ फीसदी, एम एम डी सी की हिस्सेदारी दस पॉइंट दस फीसदी, मेकॉन और बी एच एल की हिस्सेदारी जीरो पॉइंट अड़सठ फीसदी है। दो हज़ार अठारह से उन्नीस में इस कंपनी का ग्रोथ एक सौ छब्बीस फीसदी रही है। इसकी उत्पाद क्षमता एक पॉइंट एक मिलियन टन है। सरकार को लगता है कि कंपनी बेचने से अच्छी खासी रकम जुटाई जा सकेगी। इसके लिए एडवाइजर नियुक्त करने की प्रक्रिया भी शुरू की गई है। सरकार ने कोल सेक्टर के लिए एक बड़ा फैसला किया है। इस फैसले के मुताबिक जितने भी कोल माइनिंग की नीलामी की जाएगी, उस नीलामी में वो कंपनियां भी हिस्सा ले सकेंगी जो स्टील सेक्टर और पावर सेक्टर में ना हो या सिर्फ माइनिंग करने का काम करती हो। सरकार ने कॉमर्शियल कोल माइनिंग की राहत अंतिम रोड़े को हटाने का फैसला लिया है। इसके लिए सरकार एम एम डी आर अधिनियम में बदलाव करेगी। यह बदलाव अध्यादेश के जरिए किया जाएगा। इसका मतलब आज कैबिनेट ने जो फैसला लिया है उसके मुताबिक देश शाम या कल तक इस अध्यादेश को राष्ट्रपति से मंजूरी मिलेगी और चौबीस घंटे के भीतर ये सारे बदलाव लागू हो जाएंगे। सरकार ने नीलांचल इस्पात निगम लिमिटेड की रणनीति बिक्री को सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है। इसके तहत छह सार्वजनिक उपक्रमों को कंपनी में अपने हिस्सेदारी बेचने की अनुमति दी गई है। सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को हुई मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया है।
माइंस एंड कोल में एक बहुत बड़ा फैसला हुआ है जिससे सुधार भी होगा। और अपने देश की एक विचित्र स्थिति थी कि कोयला हमारे पास भरपूर है, लेकिन फिर भी हम भरपूर आयात करते हैं। इस स्थिति को समाप्त करने वाला एक ऐतिहासिक फैसला लिया है, जिसकी डिटेल जानकारी प्रहलाद जोशी जी देंगे। दूसरा, पूर्वोत्तर भारत ये मोदी सरकार का हमेशा फोकस का एरिया रहा है। उसके विकास के लिए जिस गति से पिछले पांच साल में प्रयास किए हैं, वो अभी पचास साल में कभी नहीं हुए थे। और उसी का एक अगला चरण कि ये आठों राज्यों में एक नया गैस ग्रिड तैयार करे, वहां के जिंदगी में परिवर्तन लाने वाला, विकास को गति देने वाला, वो आज एक ऐतिहासिक निर्णय हुआ है जिसकी जानकारी धर्मेंद्र जी देंगे। ओडिशा में जो नीलांचलम इस्पात निगम है, इसमें विनिवेश करने का एक नया तरीका भी आप देखेंगे कि जैसे मोदी सरकार के कार्यकाल में विनिवेश हो रहे हैं, वो विनिवेश मजदूरों के पक्ष में, रोजगार बढ़ाने वाले और महत्वपूर्ण है कि पारदर्शी तरीके से ये होते हैं। और आज तक हुए बहुत सारे डिसइन्वेस्टमेंट में इक्यावन फीसदी मालिकाना हक यह सरकार के पास ही रहता है। इस बार नीलांचल इस्पात में जिनके मुख्य शेयर है M M T C mineral trading corporation, then N M D C mineral development corporation, MECON, भेल हमारे पास जो है, और उड़ीसा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन और उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन, इन छह संस्थाओं के जो नीलांचल इस्पात में शेयर्स है उसका कुछ पार्ट ये डिसइन्वेस्ट करेंगे। जो नया ऑक्शन में विजयी होगा उसको ये शेयर मिलेंगे। उससे नीलांचल इस्पात का रूप बदलेगा, रोजगार बढ़ेगा, नया तकनीक आएगा और देश के विकास में इस इस्पात ने पहले इतिहास में भूमिका बजाई है तो वैसी ही महत्वपूर्ण भूमिका करेंगे, ये मुझे विश्वास है। मैं गुजरात में जामनगर में एक अच्छी आयुर्वेद की संस्थान है, institute of research and development of Ayurveda in Jamnagar. इसको इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस ये स्टेटस देने का, राष्ट्रीय महत्व की संस्था, ये उसको दर्जा देने का निर्णय आज किया है। ये क्लस्टर होगा, इसके लिए बिल भी आएगा और आयुर्वेद का प्रभाव, महत्व, परिणाम, प्रचार ये दुनिया भर में बढ़ाने में इस निर्णय का भी बहुत बड़ा काम होगा, क्योंकि आयुर्वेद की ये पहली राष्ट्रीय मान्यता, राष्ट्रीय महत्व की संस्था हो रही है।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।